सब्सक्राइब लगा हुआ है और अंदर यहां पर नहीं है पर ट्याप पॉइंट है इसमें इसमें जो वारिंग है अंदर का बात्रूम का वाल का अंदर जो pipeline लगा गया है वह जी आई पाइपी कम से कम यह 20 यह जो काम है और ये pipeline जो है आईरन का है जो जिसको बोलते हो जो iron बोलते हो और pipeline जो है ब्लॉक हो चुगा जिसके वसे हम जो पानी चालू परते हैं थेंट कितना असा है एक ट्याप को खोले तो देखें लिए तो यह थोड़ा सा जाधा आता अगर एक चाहत में एक ट्याप को आपको उपन करें तो पानी थोड़ा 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 आता है तो इसी तरह का फ्लास्कों भी पाणी ठीक से नहीं आता है अलेड़ी यह जियाई लें जो है ब्लॉक हो हो चुका है इसको आज मैंने क वीडियो में आपको देखाता हूं क्या-क्या मेट्या लगता है और किस तरह से इसको खुल दिया हूं देखिए किस तरह का पानी थोड़ा-थोड़ा आ रहा है अभी दूसरा ट्याप को भी खोल रहे हैं अभी जो यहां पे जो टॉयलेट का जो हेल्ट पेशट लगा हुआ ह है इस तरह का कुछ प्रोलम होगा तो आपको क्या करना है जो गीजर का पॉइंट में रहता है उसको खोलना है फिलाल ये बात्रूम में गीजर का पोइंट नहीं है, इसलिए मैंने यह सबसे हाट भला जो यह ट्याप पोउन्ट लगा 4-4 इसी को मैने खोला हूँ इसी में ही मेरे को केमिकल डालना है और वह तैप जम्यें पहले मेरे को क्या है पणी बंद कर देता हूँ पानी बंद करने के बाद यह लिए ठोड़ा थोड़ा आ रहा कर् pyma लोगल61 hem है और यह जो हैंस हो रहे इसका तीनों पॉइंट का जो अंदर का पाइप लेन है और फ्लास में भी ठीक से नहीं आ रहा है इसका जो एंगल कखे उसको भी मैं खोलता हूं कभी भी आप गीजर का पॉइंट में अगर आपने केमिकल डाला तो कम से कम एक दो ट्याप जो है नी पूज करूंगा फ्रेंड्स यह बिल्कुल मैंने पाकेट को उपन किया हूं यह सुगर की तरह है बिल्कुल चीनी जैसा है ऐसे ही है फ्रेंड्स अभी क्या करना है यह जो शेट्र के एसिड है इसको मैंने एक जोग पानी लिया हूं इसमें एक जोग पानी है इसमें मैंने थोड़ा सा उसको पानी में डालोंगा पानी में डालके उसको पहले मिलाना है अभी देखिए मैंने इतना डाल दिया हूँ अभी इसको थोड़ा सा मिला दना पहले क्योंकि अच्छा से ये पानी में मिल जाना ये सेटरिक एसिड जो है ये स्रिफ क्लीनिंग के लिए इसमें अलेडी लिखा हुआ है मैंने इसका जो है आपको देखाता हूँ आगे आप इसमें क्या-क्या कर सकते हैं ब्लॉकेज को भी क्लीन करता है जितना आई ये आईरन पा फाइबी ये जिसके वोशे ब्लॉक होने के बड़े से इसतरह का पानी आ रहा है अब हम क्या करेंगे फ्रेंट्स इट्रियाप को मैंने खोला था आपको दिखाए तर्म मैं ने उसको भी उल्टा कर दिया अभी इसके जरिया में मैंने इसका जो यह जो शिट्रिक एसीडी अभी पानी में मिल चुका है आपको क्या करना है इसी तरह काट डालना है या तो कुछ बेंड लगा के भी डाल सकते हो मैं अभी यह ट्याप की जरिया में डाल रहा हूँ अब ये धिरे-धिरे अंदर जाएगा पाइप लाइन को होके जहां-जहां ब्लॉक है उसको क्लीन करना शुरू कर देगा क्योंकि फ्रेंट्स ये पानी जाने के बाद यहां निकलेगा हर पॉइंट में आएगा बाहर वास्मेशन का पॉइंट और एक इधर पॉइंट है क्योंकि ये रेंज में है नीचे का लाइन में पाइप लाइन है और ये सीधा पाइप लेन को जाके चारा तुरह फेल जाए गया तो फिर हम पानी चालू करके इसका प्रेसर देंगे पहले इसको मैं भर लेता हूँ पानी में मिलने के बाद मैंने इसका पुरा भर दिया हूँ आपको एक घंटा छोड़ना है टाकि ये जो गया अंदर जो है वो फिर अपको क्या करना है यह से ट्याब को ऊपन करके आपको उपर से पानी खोल देना है। पानी खोले तो पानी का प्रेसर से सब धकल के आ जाएगा। और इस तरह से आपका pipeline जो है clean हो चले मैं अब इसको एक घंड के बाद आपको दिखाता हूं कि किस तरह clean होता है इसी तरह का जो product कभी भी आप भी यूज करते हो cleaning के लिए चाहे GI pipeline होने तो आईरन pipe होने तो चाहे CPBC pipeline होने दो जब भी clean करते हो इसको चस्मा लगा लेना और ग्लोब्स लगा लेना फ्रेंट्स यह क्या है इसका नामी सिस्ट्रिक एसीड है इसमें थोड़ा सा कुछी एसीड का पावर रहता है कए हाथ पाथ कए कटा हुआ छिला हुआ तो उसमें जलन होगा आप ग्लो work drains फ्रेंट्स यह सभी इसमें कर सकते हैं चले मैंने पहले आपको जो जी लाइन है आइरन पाइप को clean करके देखाता हूं उसके बाद CPBC लाइन को जो होता है उसको कैसे कर सकते हैं बाकी एक एक चीज में आपको एक वीडियो बना के आपको देखाता हूं फ्रेंट्स का निकलेगा चले पांबी खोलते हैं देखेंंट सको थोड़ार नजर दखेंग है क्योंकि अभी कैसा तरह का पाणि आ रहा है और इक स्तरा का सांब कितना घंदा आ रहा है फ्रेंस, देखिए ये जो है बलॉके待 स्था, सब भी आ चुका है दखे दिरे अब देखे पानी का स्पीड भी थोड़ा थोड़ा ज़्यादा हो रहा है देखे फ्रेंस, ये किस्तरा का कचिड़ा कितना निकला है अभी इसका ट्याप को खोल के देखेंगे देखे फ्रंस इसका भी पानी इस तरह का आ रहा है अभी इस ट्याप को भी खोल देंगे फ्रंस अभी थोड़ा थोड़ा पानी ज्यादा आओना शुरू हो गया क्योंकि इसी पॉइंट में ज्यादा बहुत कौम आ रहा था क्योंकि देखेंगे अब देखो आगे एकी टाइमें देखो फ्रेंट किस तरह का पानी आ रहा है देखिए अब यह फूरा क्लियर हो चुका है कि यह पानी का स्पीड जो है देखें वास्केशन का देखो तोड़ा कैसा है पानी पहले बंद कर लेता हो आप देखिए इस तरह का पाइप पूरा क्लिए देखेंगे इस तरह की प्रेशर है यह बिल्कुल इसी तरह का आपका पूरा क्लीन हो जाएगा यह कभी भी इस्तरा का जो केमिकाल आप यूज करे तो यह सिट्रिकेशिड यूज करे तो पाइपलेन को थोड़ा सा पानी ज्याधा टाइम खोला रखना है फ्रेंस देखिए यह किस्तरा का अभी पानी आ रहा है मैंने ट्याप लगा दिया हूँ प आप यह पानी बहुत चीटा मारता है देखिए यह कितना स्पीड है अभी हेल्थ पैसे में बिल्कुल पानी नहीं आ रहा था अभी हम इसको लगा देंगे अभी देखिए किस तरह का कितना स्पीड से आ रहा है यह अभी लग गया तेंग्स देखिए किसमा स्पीड हो गया है ईसी तरह का कभी भी बाथरूम में पूराना liegen होने दो आइरिण पाइप जिसको बोलते हो या CTVC लाइन होने तो इसी तरह का आप citric acid ले जो पाकेट में ने आपको दिखाया एक के चीज़ करके उसको पानी में मिलाना है जब भी citric acid यूज करोगे पहले तो आपका safety देखना है ग्लोब सा हाथ में लगा लेना चस्मा लगाना और यह चीज से थोड़ा क्योंकि safety के साथ आपको इसको यूज करना है दूसरा चीज आप cleaning होने के बाद आपको हर ट्यापको ज़्यादा दिर तक पानी थोड़ा सा निकाल देना है ताकि pipeline में आपने जो acid यूज किया हुआ है वो सब बाहर निकल जाएगा यह जो शेट्रिक एसिड है यह ज्यादा पावर नहीं है लेकिन जो है pipeline में डाल के आपको कुछ देत तक छोड़ना है और एक देर घंटा छोड़ दिया तो यह अच्छा से clean कर देगा यह पूरा अगर फ्रेंस इस तरह का यह वीडियो आपको अच्छा लगा चैनल को सास्काइब को लेना लाइक तो फ्रेंस है को जोरोर करना